वन या फिर मैं विस्तारित रूप से कहूँ तो ट्रीज, ये पृथ्वी के जीवन के लिए कितने महत्वपूर्ण हैं ये हम सभी जानते हैं। तो वनों की स्थिति को इवैल्यूएट करना, इसको मॉनिटर करना हमारी नेशनल वेल्थ के लिहाज से काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम अपने देश की इकोनॉमी की भी बात करें तो हमारे पास कितनी एक नेचुरल वेल्थ है, इसको मेज़र करना भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो जाता है, ताकि अपने रिसोर्सेज की एक इवैल्यूएशन हम कर सकें, किस तरह से हम उसको एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, कितना जो है, अ, एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, कितना हमें उसको प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है, ये सारा जो है नीति निर्माण में काम आता है। इसी के लिए गवर्नमेंट की तरफ से फॉरेस्ट का सर्वे किया जाता है और एक डाटा जो है पब्लिक डोमेन में रखा जाता है। अभी जैसा कि आप सभी जानते हैं, आर्थिक सर्वेक्षण यानी कि Economic Survey रिलीज हुआ है। Economic Survey ने एक स्टेटमेंट दी है कि वन क्षेत्र लाभ में यानी कि अगर Forest Area Gain की बात की जाए तो वर्ल्ड में भारत का तीसरा स्थान आया है। वर्ल्ड एरिया गेन करने में जो ग्रोथ हुई है उसमें पूरे विश्व में भारत का तीसरा स्थान आया है। ये अपने आप में एक बहुत अच्छी अचीवमेंट है, क्योंकि भारत ने अपनी जो कमिटमेंट्स दी हैं कार्बन स्टॉक को एक तरीके से वनों में संग्रहित करने की, इस ग्लोबल वार्मिंग के प्रति अपना एक हिस्सा जो है अदा करने की, तो भारत उस राह पर अग्रसर होता हुआ दिख रहा है। इसी संदर्भ में आज हम Economic Survey ने क्या कुछ कहा है फॉरेस्ट को लेके और साथ में जो हमारी state of forest survey report आई है उसमें क्या कुछ आंकड़ा आया है, इन सबको चार्ट, ग्राफ और पिक्चर के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा कुछ कॉन्सेप्ट्स होती हैं जो ये डाटा को समझने के लिए ज़रूरी होती है, उन कॉन्सेप्ट्स को भी हम क्लियर करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आइए सबसे पहले देखिए ये चर्चा में क्यों है, तो क्योंकि आर्थिक सर्वेक्षण आया है और आर्थिक सर्वेक्षण ने ये बताया है कि विश्व में भारत का जो वन क्षेत्र में अगर स्थान देखा जाए तो वो दसवां है, यानी कि हम टेंथ पोजीशन पे आते हैं वर्ल्ड में अगर फॉरेस्ट एरिया की बात की जाए। देखिए दो वर्ड आप ध्यान रखेंगे, एक वन क्षेत्र और दूसरा जो है वन आच्छादित, यानी कि फॉरेस्ट एरिया और फॉरेस्ट कवर, ये दोनों ही डिफरेंट चीज़ें हैं और इनके बीच डिफरेंस मैं आपको आने वाली वीडियो में कवर करूंगी, ये कॉन्सेप्ट है। ठीक है, चलिए इसके अलावा अगर 2020 में देखा जाए तो भारत ने 2010 से लेकर 2020 के मामले में वन क्षेत्र को बढ़ाने में विश्व में तीसरा स्थान जो है अर्जित किया है। ठीक है, अगर भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र की बात की जाए तो उसका 24% भाग जो है वनों से आच्छादित है। और अगर वर्ष 2020 के टाइम का डाटा एक देखा जाए तो पूरे वर्ल्ड में जितने फॉरेस्ट हैं उसके 2% फॉरेस्ट जो है भारत में पाए जाते हैं, यानी कि 2% हिस्सा भारत शेयर करता है। इसके बाद देखिए 2011 से 2021 के दौरान फॉरेस्ट कवर में, ठीक है, यहाँ पे वर्ड आ रहा है फॉरेस्ट कवर, देखिए 3% से अधिक की जो है वृद्धि हुई है। और इसका जो श्रेय जाता है, ये जो वृद्धि हुई है ये ज़्यादातर वेरी डेंस फॉरेस्ट यानी कि जो अति सघन वन होते हैं उनमें बढ़ोतरी होने से हुई है। देखिए कैटेगरीज होती है वन की, सघन one, moderately dense forest, open forest, इन कैटेगरीज में क्या डिफरेंस है इसको भी हम इस वीडियो में समझेंगे। ठीक है, ये देखिए जब मैंने स्क्रीनशॉट लिया था न्यूज़पेपर से 18 घंटे पहले ये रिपोर्ट आई थी कि Economic Survey ने फॉरेस्ट गेन के बारे में क्या कुछ कहा है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए अगर विश्व के जो टॉप 10 कंट्रीज हैं उनके बारे में बात की जाए तो वर्ल्ड का 66% forest cover in top 10 countries के पास है। इसमें से इन देशों में जो है ब्राज़ील 59%, पेरू 57%, कांगो 56% और रूस 50% अपने भौगोलिक क्षेत्र का करीब आधा या उससे अधिक हिस्सा जो है भाग वनों के अधीन है। यानी कि ये कुछ कंट्रीज हैं। ये देखिए 31 जनवरी 2022 की न्यूज़ का एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे दिया हुआ है। अगर वन क्षेत्र की यानी कि फॉरेस्ट एरिया की अगर बात की जाए तो जो हमारी टॉप 10 कंट्रीज हैं उनको एक जो है ग्राफ के रूप में दिखाया गया है, जिसमें सबसे पहले आता है रशिया, दूसरा आता है ब्राज़ील, तीसरा आता है कनाडा और अगर टेंथ पोजीशन की बात की जाए तो इंडिया आता है। थोड़ा सा समझते हैं, देखिए किसी कंट्री का टोटल ज्योग्राफिकल एरिया कितना है, उस एरिया में से कितना एरिया फॉरेस्ट के अंदर है, ये इस ग्राफ के माध्यम से दिखाया गया है। जिस कंट्री के पास ज़्यादा एरिया होगा ऑब्वियस सी बात है उसके पास फॉरेस्ट के लिए भी ज़्यादा एरिया होगा। जैसे रूस के पास काफ़ी बड़ा ज्योग्राफिकल एरिया ऑलरेडी है तो उनके यहाँ वन भी काफ़ी ज़्यादा भूमि पे है, इसीलिए फॉरेस्ट एरिया में ये नंबर वन पर आते हैं। ठीक है, इंडिया के पास देखिए एरिया भी थोड़ा कम है, पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है, तो फिर भी हम टेंथ पोजीशन पे आते हैं, एक अच्छी स्थिति में हम फिर भी हैं, हालांकि काम करने की आवश्यकता है लेकिन स्टिल। नेक्स्ट देखिए कि वन आच्छादन, मैंने आपको बोला था ना कि फॉरेस्ट कवर और फॉरेस्ट एरिया में डिफरेंस होता है, समझते हैं। देखिए वन आच्छादन या फॉरेस्ट कवर ये वो एरिया होता है जो कम से कम एक हेक्टेयर में वन हो और साथ ही साथ जो कैनोपी एरिया होता है, ये कैनोपी एरिया क्या होता है इसको भी हम समझेंगे, पहले डेफिनेशन आप सुन लीजिए। देखिए एक हेक्टेयर से ज़्यादा में वन हो और साथ में कैनोपी जो एरिया हो टेन परसेंट से ज़्यादा हो। क्या लिखा है यहाँ पे, एक हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र में वनावरण हो, साथ में टेन परसेंट से अधिक भूमि वनाच्छादित हो, यानी कि एक तो एक हेक्टेयर से ज़्यादा पे ट्री होने चाहिए, साथ में वो जो ट्री भी हैं वो ऐसे होने चाहिए कि टेन परसेंट वाला एरिया वनों से ढका हुआ हो। वन जो एक क्राउन एरिया होता है ना पेड़ का, पेड़ की गोल शेप होती है, उससे ढका हुआ एरिया हो, ऐसा टेन परसेंट हो तो उसको जो है वन आच्छादन कहते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर फॉरेस्ट, ये तो था फॉरेस्ट कवर, ठीक है, अगर मैं फॉरेस्ट एरिया की बात करूँ तो देखिए सरकारी रिकॉर्ड में जो भी भूमि वन के रूप में दर्ज है, चाहे वो प्रोटेक्टेड एरिया हो, चाहे वो रिकॉर्डेड एरिया हो, चाहे वो किसी स्टेट कानून के अंतर्गत दर्ज किया गया हो, चाहे उस पे वन हो या वन ना हो, ट्री हो या ना हो, वो कोई वाटर हो सकता है, वो मैंग्रोव हो सकता है, वो कोई रिवर हो सकती है, वो कोई पैचेस वाला एरिया हो सकता है जहाँ पे झाड़ियाँ वाड़ियाँ हो, तो वो हर एरिया जो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में दर्ज है, इसको रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया भी कहते हैं या सिर्फ फॉरेस्ट एरिया कहते हैं, वो जो है फॉरेस्ट एरिया कहलाता है। इसीलिए इंडिया में देखिए अगर फॉरेस्ट एरिया की बात की जाए तो ये twenty three point three percent है, ठीक है, मैं पुराना एक डाटा बता रही हूँ। लेकिन अगर वनों से आच्छादित भौगोलिक क्षेत्र की बात की जाए, फॉरेस्ट कवर की बात की जाए जहाँ पे एक्चुअल में पेड़ है, वो हमारा 19.4 परसेंट ही है। इस कॉन्सेप्ट को बहुत ध्यान से समझिएगा क्योंकि इसी पे बेस्ड में एक क्वेश्चन आपसे पूछने वाली हूँ और आपने उसका आंसर करना है, ठीक है। तो हमने फॉरेस्ट कवर में और फॉरेस्ट एरिया में डिफरेंस समझा। दो बातें आपने ध्यान रखनी है, फॉरेस्ट एरिया जो सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज हो, फॉरेस्ट कवर जहाँ पे एक्चुअल में ट्री है। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं, देखिए यहाँ पे मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देती हूँ। मान लीजिए कि ये आपका जो है एक तरीके से ये एक हम वेन डायग्राम के माध्यम से समझ सकते हैं, ठीक है। ये जो है ये रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया है, ठीक है। ये जो है ये फॉरेस्ट कवर है जो कि रिकॉर्डेड में नहीं आता, ठीक है। और बीच में जो ये वाला पोर्शन है ये आपका क्या हो जाएगा, ये वो वाला रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया हो जाएगा जो विद क्या है फॉरेस्ट कवर के है, ठीक है। यानी कि एक तो ऐसा एरिया है जहाँ पे ट्री है ऑलरेडी, ठीक है, यहाँ पे ट्री है, ये फॉरेस्ट कवर हो गया। एक एरिया ऐसा हो सकता है जहाँ ट्री हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, लेकिन सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज है। यहाँ पे क्या है, नदी वगैरह भी हो सकती है। इन दोनों के बीच का एरिया जो हो जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है वो recorded forest area with cover जो है हो जाएगा। तो एक छोटी सी कॉन्सेप्ट थी, यहाँ से आपको क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट अब हम जो है समझते हैं। अब मैंने आपको बताया था कि टेन परसेंट क्षेत्र जो है कैनोपी से ढका हो। कैनोपी क्या होती है, देखिए किसी भी पेड़ का जो हिस्सा होता है जिसके नीचे का एरिया जो है ये छाया से ढका हुआ हो, यानी कि जो ग्राउंड एरिया में उस पेड़ के क्राउन के द्वारा जो छाया बनती है उसको बेसिकली कैनोपी कहते हैं। अब यहाँ पे समझिए, मान लीजिए ये कोई पेड़ है, ये इसकी ब्रांचेस हैं, ठीक है, तो क्राउन क्या होता है? तो क्राउन केवल वो वाला एरिया होगा जो मेन जो ट्रक है, ट्रंक है ना, इससे ऊपर जो एक तरीके से मुकुट के जैसी शेप बनती है, ये जो है आपका क्राउन कहलाता है। तो ग्राउंड पे इसकी जितनी छाया पड़ती है इसको जो है हॉरिजॉन्टल जो है कैनोपी बोलते हैं। इसकी यहाँ दीवार पे जितनी छाया पड़ती है इसको जो है वर्टिकल कैनोपी बोलते हैं। और एक फॉर्मूले के द्वारा इसका एरिया निकाल लेते हैं और जब इसको परसेंटेज में बताते हैं तो ये कैनोपी डेंसिटी कहलाता है। ठीक है, आपको उतना टेक्निकल नहीं जानना है, आपको बस अब ये समझ लेना है कैनोपी क्या होता है, क्योंकि ये आगे चीज़ों को समझने में आपको हेल्प करेगा। तो हमने तीन कॉन्सेप्ट समझी, फॉरेस्ट एरिया क्या होता है, फॉरेस्ट कवर क्या होता है, कैनोपी क्या होती है, क्राउन किसको बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आ जाइए, ये हमारा क्या है, रेन फॉरेस्ट है। रेन फॉरेस्ट का ये जो ये वाला एरिया है, ठीक है, जो ज़्यादा घना है, सघन है, मैच्योर हो गया है, इसको देखिए कैनोपी लेयर बोलते हैं। फिर क्या है, फॉरेस्ट तो ऊपर को ग्रो कर रहा है ना, तो ऊपर कुछ नई पत्तियां निकली हैं, कुछ जो है ऐसा एरिया है, इसको क्या है एमर्जेंट लेयर बोलते हैं। नीचे जो झाड़ झंखाड़ है, झाड़ियाँ हैं, कुछ लताएं हैं, कुछ छोटे मोटे पेड़ हैं, उनको क्या बोलते हैं, अंडर स्टोरी बोलते हैं या स्क्रब लेयर बोलते हैं। और जो इसके नीचे वाला एरिया होता है जहाँ पे कुछ अपसिस्ट, कुछ ह्यूमस बन जाता है, उसको फॉरेस्ट फ्लोर बोलते हैं। तो इस तरह की लेयर्स में जो है हम फॉरेस्ट को डिवाइड कर सकते हैं। एक और बात समझने की है, जो आपके पेड़ की कैनोपी होती है, दरअसल सन की रेज को वो नीचे ग्राउंड तक नहीं आने देती, तभी तो यहाँ पे शेडो बनती है ना, सन की रेज नहीं आती। बारिश को भी देखिए वो जो है यहाँ पे आने नहीं देती। तो एक रूफ जैसा जो बनाता है ना, उस रूफ को ही कैनोपी बोलते हैं। अगर ये 70% से ज़्यादा हो तो वो हमारा वेरी डेंस हो जाता है। अगर ये 40 टू 70% हो तो मॉडरेटली डेंस हो जाता है। अगर लेस देन 40% हो बट 10% के बीच में हो तो ये आपके खुले वन यानी कि ओपन फॉरेस्ट बन जाता है। तो कैनोपी आपको जो क्लासिफिकेशन ऑफ फॉरेस्ट है ये समझने में हेल्प करती है। ठीक है, तो ये हमने लेयर समझ लिया, यहाँ से हमने कैनोपी की कॉन्सेप्ट समझ ली। ये देखिए आंध्र प्रदेश का पेड़ है जो वर्ल्ड का सबसे बड़ा कैनोपी बनाने वाला ट्री है। ठीक है, तो ये अपने आप में एक हेरिटेज है हमारा। अब यहाँ पर देखिए, अगर हम विश्व वन क्षेत्र के संबंध में यानी कि वर्ल्ड में कितना फॉरेस्ट एरिया है और कंट्री का कितना फॉरेस्ट एरिया है इसके साथ कंपेयर करें तो एक क्या डाटा निकल के आता है। तो इस हिसाब से ब्राज़ील में जो है सबसे ज़्यादा नंबर वन पे आ जाता है, सेकंड पेरू आता है और देखिए टेंथ पोजीशन पे ऑस्ट्रेलिया आता है और बीच में यहाँ पे इंडिया आता है। यहाँ पे देखिए जो रेड वाला है ये कंट्री का एरिया है और ये वर्ल्ड का एरिया, यानी कि वर्ल्ड में कितना योगदान करता है 12 का, लेकिन अब वर्ल्ड के कंपैरिजन में कितना परसेंटेज ऑफ एरिया फॉरेस्ट का है तो ये 59 है। आपको ये वाला डाटा इतना इंपॉर्टेंट याद रखने का नहीं है, इससे पहले मैंने जो टेबल आपको दिखाई थी वो इंपॉर्टेंट है, इसके बाद मैं दिखाऊंगी वो इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे देखिए कि अगर वार्षिक शुद्ध लाभ पे यानी कि ईयरली नेट गेन पे अगर देखा जाए तो टॉप टेन कंट्रीज कौन है? चाइना। देखिए चाइना ने बहुत ज़्यादा काम किया है। इसके बाद थर्ड पे क्या है? इंडिया है, और चाइना के कंपैरिजन में इंडिया काफ़ी कम है, बट स्टिल हम थर्ड नंबर पे हैं, हमने एक अच्छा काम किया है, ठीक है। तो यही जो है Economic Survey ने एक पूरा का पूरा डाटा दिखाया था और Economic Survey ने भी ये इंडिया की जो फॉरेस्ट रिपोर्ट थी वहाँ से ये डाटा लिया है, ठीक है, 2021 का। अगर भारत के वन आवरण की बात की जाए तो देखिए ये फॉरेस्ट कवर रेड वाला 11 का है, ब्लू वाला 21 का है। तो देखिए यहाँ पे ये इतना हुआ था, ठीक है, और यहाँ पे देखिए टोटल फॉरेस्ट कवर 11 में अगर इतना था तो 21 में इतना हो गया, तो अभी टोटल कितना है तो आपका जो है सात लाख तेरह हजार सात सौ उनासी है, ठीक है, ये है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए very dense forest, moderately dense forest, open forest, scrubs, इसमें क्या डिफरेंस है तो ये हम समझते हैं। पहले पिक्चर आप देख लीजिए, कुछ तो आपको दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पे बिल्कुल भी धूप और बारिश अंदर जाने के लिए स्पेस बचा नहीं है, यहाँ पे क्या है थोड़ा थोड़ा स्पेस है, धूप अंदर जा सकती है। ये तो एकदम खुला है, स्काई आपको बिल्कुल क्लियरली दिख रहा है और यहाँ पे आपको सिर्फ झाड़ियाँ दिखाई दे रही हैं। अब आ जाते हैं टेक्निकल डेफिनेशन पे। वेरी डेंस फॉरेस्ट किसको कहते हैं? वो जिसकी कैनोपी की डेंसिटी 70% और अबव हो। मैंने आपको कैनोपी समझा दिया, तो वो जो रूफ है, वो जो छत है, उसकी जो डेंसिटी है, वो जो वर्टिकल हॉरिजॉन्टल से परसेंटेज में निकालते हैं, वो अगर 70% या उससे ऊपर हो तो वेरी डेंस फॉरेस्ट की कैटेगरी में ये आ जाता है। अगर यही 40% से ज़्यादा हो बट 70 से लेस हो तो ये मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट में आ जाता है। अगर यही जो है आपके 40 से तो जो है कम हो बट 10 से ज़्यादा हो तो आपके ओपन फॉरेस्ट में आ जाता है। इसके बाद जिसकी लेस देन 10% कैनोपी होती है डेंसिटी की, वो स्क्रब्स में आ जाते हैं, वो आपके झाड़ी वगैरह होते हैं, ठीक है, झाड़ झंकार। और जो नॉन फॉरेस्ट होते हैं, पानी, ठीक है, कोई रिवर, कोई एग्रीकल्चर का ऐसा लैंड, कोई पॉस्चर लैंड, ठीक है, जहाँ पे ऐसी कैनोपी की डेंसिटी नहीं है, वो नॉन फॉरेस्ट एरिया में आ जाता है, वाटर वगैरह को इसमें इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। यहाँ तक हमने कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए, अब हम डाटा देखेंगे।
अब देखिए एक और चीज दिखाइए, फॉरेस्ट कवर इन इंडिया। तो वेरी डेंस फॉरेस्ट कितना है इंडिया में, ठीक है, परसेंटेज ऑफ ज्योग्राफिकल एरिया तो कोई 3.04% है। मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट कितना है इंडिया में, तो 9.33% है, ठीक है। उसके बाद ओपन फॉरेस्ट है तो 9.34% है। और अगर टोटल फॉरेस्ट कवर की बात की जाए तो ये आपका 21.71% है। अगर स्क्रब्स वगैरह देखें तो यहाँ पे एक डाटा दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए भारत में कुल वन क्षेत्र मैंने आपको बता दिया 7,13,000 कुछ है, और इसमें क्या है 314% की वृद्धि हुई है अगर 2011 से हम कंपेयर करें तो, ठीक है। और ये जो वृद्धि हुई है ये भी सघन वन आवरण में वृद्धि जो है हुई है। अच्छी बात है क्योंकि हमारे यहाँ खुले वन ज़्यादा हैं, सघन वन कम है। अगर सघन वन में ग्रोथ हो रही है तो अच्छी बात है, है ना, डेंस फॉरेस्ट हमारे यहाँ बढ़ रहा है, ठीक है। खुले जंगलों में भी देखिए सुधार हुआ है, लेकिन अगर बात की जाए तो मध्यम घने जंगल जो थे उसमें 4 से 32% की कमी आई है, गिरावट आई है, ये आपको ध्यान रखना है। वेरी डेंस फॉरेस्ट में गेन हुआ है, ओपन फॉरेस्ट में गेन हुआ है, बट मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट जो है उसमें गिरावट आई है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो है कुछ और डाटा दिया हुआ है कि किस राज्य में जो है ज़्यादा फॉरेस्ट एरिया है। तो सबसे पहले तो मध्य प्रदेश ही है, हम सबको पता है। उसके बाद देखिए अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और महाराष्ट्र आ जाते हैं। यहाँ पे वही दिखाया गया है कि भारत के शीर्ष 5 राज्य वन आवरण के अनुसार, ठीक है। तो देखिए जो ये रेड वाला है ये वेरी डेंस है, येलो वाला ओपन है, ब्लू वाला मॉडरेटली है। टोटल फॉरेस्ट कवर की बात करें तो टोटल फॉरेस्ट देखिए ये मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़ एंड सो ऑन, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं अगर भौगोलिक क्षेत्रफल के प्रतिशत के अनुसार बात की जाए, भाई एक तो हमने बताया कि मान लीजिए हर किसी का 100 एरिया था, 100 में से कितना जो है एरिया फॉरेस्ट के अंदर था। अगर मान लीजिए 100 में से 50, 100 में से 30, 100 में से 20 एरिया अगर बात की जाए तो मध्य प्रदेश सबसे ऊपर था, उसके बाद 100 था। अगर हम बात करें परसेंटेज में, ये आपका एरिया है, इसको जो है आपके यहाँ जितना फॉरेस्ट है उससे डिवाइड करके अगर परसेंटेज निकाल ली जाए अपने एरिया के परसेंटेज में आपके यहाँ कितना फॉरेस्ट है, तो देखिए सबसे पहला नाम आ जाता है फिर मिजोरम का। ये डिफरेंस आपने याद रखना है। एरिया वाइज तो मध्य प्रदेश फर्स्ट रैंक पे है, but percentage wise Mizoram first rank पे है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश आ जाता है, फिर मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, ठीक है। तो आपने यहाँ तक जो है परसेंटेज वाइज समझ लिया। अब जो है डेंस जो है फॉरेस्ट उनमें कौन सा राज्य फर्स्ट आता है, मॉडरेटली वाले में कौन सा आता है, ये हम देखते हैं, ठीक है। ग्राफ वाइज देखेंगे। अगर अति सघन वन की बात की जाए तो फर्स्ट पोजीशन पे अरुणाचल प्रदेश आता है। अगर मध्यम घन की बात की जाए तो मध्य प्रदेश जो है फर्स्ट नंबर पे आता है। अगर खुले वन क्षेत्रों की बात की जाए तो भी अगेन मध्य प्रदेश जो है फर्स्ट नंबर पे आता है, एंड then so on है, ठीक है।
अब देखिए जो हमारी Indian state of forest report थी, इसमें पहली बार क्या है, जो टाइगर रिजर्व्स हैं उनके जो कॉरिडोर्स हैं इसमें फॉरेस्ट की क्या एक स्थिति है इसको भी देखा गया था। तो देखिए जो टाइगर कॉरिडोर्स थे, है ना, जो टाइगर रिजर्व्स थे उसमें जैसे कि गिर के जंगल थे जिसमें कि एशियाई शेर रहते हैं, यहाँ पे भी वनों का जो है एक तरीके से आवरण का आकलन किया गया है। देखिए जो बाघ के गलियारे हैं अगर इनकी बात की जाए तो हमारे यहाँ वृद्धि हुई है, लेकिन टाइगर रिजर्व्स की बात की जाए तो कमी आई है। इसको समझते हैं। देखिए करीब 20 टाइगर रिजर्व्स थे तो उसमें जो है वृद्धि हुई है, लेकिन साथ ही 32 में क्या है, कमी आई है। कुछ जो है देख लेते हैं कि यहाँ पे देखिए क्या दिया हुआ है कि वो टॉप फाइव टाइगर रिजर्व्स हैं जिसमें परसेंटेज जो है बड़ी है, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सा है, पक्के अरुणाचल प्रदेश, दूसरा है अचनाकमार छत्तीसगढ़, तीसरा सिमलीपाल उड़ीसा, काली कर्नाटका, दम्पा मिजोरम। जिन भी टाइगर रिजर्व के मैंने नाम लिए हैं ये प्रीलिम्स के लिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इनको आप थोड़ा होलसम प्रिपेयर कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए कहाँ पे वृद्धि हुई है, तो पिछले वर्षों में अगर देखा जाए दो वर्षों में तो 1540 वर्ग किलोमीटर के अतिरिक्त कवर के साथ देश में वन और वृक्षों के आवरण में वृद्धि क्या है, जारी है, ठीक है। और हमारे यहाँ 2021 में अगर 21.67% था तो अब ये बढ़ के कितना हो गया है, 21.71% हो गया। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा है और ये आपके ना सिर्फ यूपीएससी बल्कि राज्य परीक्षाओं के लिहाज से भी बेहद महत्वपूर्ण है, ठीक है। अगर वृक्षों के आवरण की बात की जाए तो 721 वर्ग किलोमीटर की जो है इसमें वृद्धि हुई है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, वनों में वृद्धि कहाँ हुई है, कमी कहाँ हुई है, तो अधिक वृद्धि दर्शाने वाले राज्य कौन से थे, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा। कमी कहाँ हुई है, तो पूर्वोत्तर के राज्यों में हुई है, जिसमें सबसे ज्यादा अरुणाचल प्रदेश में हुई है। देखिए नॉर्थ ईस्ट में ऑलरेडी फॉरेस्ट कवर ज्यादा है, अभी वहाँ पे डेवलपमेंट होना शुरू हुआ है, तो ये स्वाभाविक ही है कि कुछ फॉरेस्ट लैंड कन्वर्ट हो जाएगा कुछ फर्दर एक्टिविटीज के लिए, तो नॉर्थ ईस्ट में जो है कमी देखने को मिली है। अब यहाँ पे देखिए मैंग्रोव को लेके एक डाटा दिया हुआ है, ठीक है, कि डेंस मैंग्रोव, मॉडरेटली मैंग्रोव कहाँ पे है और जो है चेंज जो अगर 2019 के रिस्पेक्ट में देखें तो कहाँ हुआ है। तो देखिए जो गुजरात के मैंग्रोव है ना वो नेगेटिव में है, लेकिन बाकी आप देखेंगे तो पॉजिटिव में है। इसमें भी जो उड़ीसा है उसमें काफी वृद्धि देखने को मिली है, ठीक है। तो मैंग्रोव में करीब 17 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि देखने को मिली है और टोटल जो है चार हजार नौ सौ बानवे वर्ग किलोमीटर अब एरिया हमारे यहाँ मैंग्रोव का हो गया है, ठीक है। ये हमने एक डाटा समझा। अब देखिए रिपोर्ट में आग लगने के बारे में, फॉरेस्ट फायर के बारे में भी कुछ जो है चीज़ों को दिखाया गया है। तो हमारे यहाँ करीब 35.40% वन क्षेत्र जो है वो आग लगने की संभावना से ग्रसित है। इसमें भी जो अति मतलब डेंजर में है, कम डेंजर में, उसके बारे में बताया हुआ है। और ऐसा क्यों हो रहा है, ये जलवायु परिवर्तन और जो टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है इसकी वजह से हो रहा है। सभी राज्यों में बस इनको छोड़ के वन में अत्यधिक संवेदनशील जलवायु और हॉटस्पॉट होंगे। लद्दाख जो है सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले राज्यों में से होगा। जितना ज़्यादा टेम्परेचर होता है ना, तो जो सूखी पत्तियां जो झड़ के नीचे गिर जाती है उनमें आग लगने की संभावना उतनी बढ़ जाती है। तो जैसे जैसे गर्मी आती है ना, वैसे वैसे इंडिया में फॉरेस्ट फायर के इंसिडेंट्स देखने को ज़्यादा मिलते हैं। यहाँ पे देखिए जो टॉप टेन स्टेट्स थी जिनमें number of forest fires detect किए गए थे उनके बारे में बताया गया है, सबसे ज़्यादा उड़ीसा में दिखाया गया है। ठीक है, अब बात करते हैं कार्बन स्टॉक की। पहले समझ लेते हैं कार्बन स्टॉक क्या होता है। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड है, हमारे लिए ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड हानिकारक है, क्यों? वो ग्लोबल वार्मिंग को एक तरीके से बढ़ाती है। उस कार्बन डाइऑक्साइड को पौधे या पेड़ अपने अंदर खींच लेते हैं और इससे वायुमंडल के अंदर उसका रेशो जो है गिर जाता है। वो क्यों खींच लेते हैं? क्योंकि वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, उससे अपना खाना बनाते हैं, बदले में क्या है, ऑक्सीजन को छोड़ देते हैं। तो ये जो कार्बन स्टॉक वनों के द्वारा अपने अंदर खींची गई है, इसी को बोलते हैं कार्बन स्टॉक। जितने ज़्यादा फॉरेस्ट आपके यहाँ होंगे उतना ज़्यादा कार्बन स्टॉक आपने रिजर्व करके रखा होगा। जनरली ये जो है फॉरेस्ट में होता है, पेड़ों के अंदर होता है, थोड़ा कुछ ये मिट्टी के अंदर भी होता है, कुछ ये अपशिष्ट के अंदर भी होता है। ठीक है, तो अगर कार्बन स्टॉक की बात की जाए तो फॉरेस्ट टाइप बताए हुए हैं। सबसे ज़्यादा देखिए कार्बन स्टॉक 244 किस तरह के फॉरेस्ट में मिला है, जो हिमालयन ड्राई टेम्परेट फॉरेस्ट थे। इसके बाद दूसरा स्टॉक अगर बात की जाए तो कहाँ पे है, जो हिमालयन मॉइस्ट टेम्परेट फॉरेस्ट थे। इसके बाद यहाँ पे आ जाइए जो आपके ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट थे। तो टाइप ऑफ फॉरेस्ट यहाँ से एक तो पढ़ने को आपको मिल जाएगा, दूसरा हर टाइप ऑफ फॉरेस्ट में कितना कार्बन स्टॉक उन लोगों ने लिया हुआ है, इसकी एक बेसिक कॉन्सेप्ट आपको समझने को मिल जाएगी। ठीक है, देखिए कार्बन स्टॉक हमारा 7204 मिलियन टन होने का अनुमान है। अगर 19 के कंपेयर में देखें तो इसमें 79.4% की जो है मिलियन टन की जो है वृद्धि हुई है। तो ये कार्बन स्टॉक के बारे में समझ लिया। और बेसिकली हमने फॉरेस्ट को लेके जो इंपॉर्टेंट डाटा था, इंपॉर्टेंट ग्राफ थे, Economic Survey ने क्या बोला था, वर्ल्ड की क्या स्थिति है, भारत की वर्ल्ड के कंपेयर में क्या स्थिति है, इस सबको समझ लिया है। कुछ कॉन्सेप्ट्स हमने क्लियर किए हैं। मुझे लगता है अब कहीं पर recorded forest area, forest cover, canopy, crown, ये वर्ड आएंगे तो अब आपको समझने में दिक्कत नहीं होगी। अब हम देखते हैं आज का अभ्यास प्रश्न क्या है। देखिए वन क्षेत्र और वन आवरण में क्या अंतर है, ठीक है, बताना है आपको। देश में वन क्षेत्र में सुधार करना क्यों महत्वपूर्ण है, हाल ही की वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के आलोक में चर्चा कीजिए। तो ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, आपने एक या दो लाइन में ये कमेंट करना है कि फॉरेस्ट कवर और फॉरेस्ट एरिया में क्या डिफरेंस है। ठीक है, आपके सभी कमेंट्स का मैं इंतज़ार करूंगी। बाकी आज के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही अगर चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.